विश्वास है कि जो ये परिकल्पना जिस प्रयास को लेकर हम लोग दो ढाई साल से चल रहे हैं, इसके तहत कल लोगों ने तय किया है हम लोगों ने कि उपचुनाव लड़े जाएंगे। तो आप देखेंगे उपचुनाव की तैयारी करके मजबूती से लड़ेंगे, देखते हैं परिणाम क्या होता है।
prashant kishore मुख्यमंत्री का चेहरा बिहार में 2025 के चुनाव में होंगे।
हम ये जानते हैं कि 2025 के चुनाव में Jan Suraj सरकार बना रही है। चेहरा जो है वो बिहार के बच्चे हैं, बिहार के बच्चों के चेहरा पर वोट होगा। ये हम लोग बिहार की जनता को लेकर चल रहे हैं, सभी वर्गों को, सभी समाज के सभी वर्गों को, सभी जाति धर्म के लोगों को लेकर चल रहे हैं।
पिछले दो साल से बिहार के गांव-गांव में पदयात्रा कर रहे प्रशांत किशोर ने गांधी जयंती के मौके पर अपनी पार्टी Jan Suraj पार्टी की घोषणा कर दी। हमारे साथ खुद प्रशांत किशोर जी हैं, हम उन्हीं से बात करेंगे। प्रशांत जी, पहले तो बहुत शुभकामनाएं पार्टी की घोषणा आपने की है।
धन्यवाद। नहीं, मैंने घोषणा की है लेकिन पार्टी मेरी नहीं है। पार्टी तो बिहार के लाखों लोगों की है जो मिलकर इसको बना रहे हैं। मैं भी उसका हिस्सा ज़रूर हूँ, लेकिन पहले ही ये कहा गया था कि पदयात्रा का एक उद्देश्य है कि बिहार के लोगों को एक साथ इकट्ठा करके एक नया दल बनाया जाए। उसके, उसी को, उसी की परिणति आपने कल देखी।
चूंकि अब चुनौती शुरू होगी, आप तो अभी गांव-गांव तक गए, लोगों से आपने कनेक्ट किया, बहुत से पचपन सौ गांव तक आप गए थे अगर मैं सही हूं तो। अब आगे चुनौती चुनाव की ले, चुनाव को लेकर होगी, क्योंकि एक साल का वक्त आपके पास होगा, संगठन को भी जमीन पर उतारना, कार्यकर्ताओं को मजबूत करना, क्या रोड मैप होगा इसका?
नहीं, रोड मैप तो क्लियर है। मतलब हमारे लिए कोई ऐसी इलेक्शन को लेकर अलग से कोई चुनौती नहीं है। हम लोग तो ये कह रहे हैं कि जो हम पहले कर रहे थे वही आगे भी करेंगे। जो दो साल से कर रहे थे वही गांव-गांव अभी भी पैदल ही चलेंगे। कोई उसके लिए अलग से रणनीति या प्रयास की ज़रूरत नहीं है। गांव-गांव से लोग पहले से जुड़ रहे हैं, संगठन बन रहा है। संगठन, नेता, ये सब पेरिफेरल है, मेन जनता है। जनता अगर जुड़ रही है तो संगठन भी बनेगा, संगठन अगर बनेगा तो उसमें नेता भी मजबूत खड़े हो जाएंगे। तो हम लोग की रणनीति यही है कि आगे जिस अभियान को हम लोगों ने लेकर दो साल पहले शुरुआत की है, इस अभियान में कोई रुकावट या देरी न हो, वो पदयात्रा चलती रहे। बीच में जहाँ जहाँ जब कभी भी चुनाव होगा उस चुनाव को लड़ा जाएगा।
आप कल जब मंच से भी बोल रहे थे तो आपने कहा था कि अध्यक्ष आपने बनाया पार्टी का, और भी जो संगठनात्मक जो संरचना है उसको आपने तैयार किया, लेकिन प्रशांत किशोर इसमें कहीं नहीं दिख रहे हैं पार्टी के संरचना, लेकिन फेस पार्टी के तो आप ही है, आप इससे दूरी क्यों बना रहे हैं?
नहीं, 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 दूरी की बात नहीं है। ये तय किया गया, भूमिका सबकी तय है। जो सबसे कठिन काम है वो है बिहार के पब्लिक को, जनता को, समाज को Jan Suraj की परिकल्पना से जोड़ना, Jan Suraj की परिकल्पना के बारे में बताना।
और उस काम की जिम्मेवारी प्रशांत किशोर की है। प्रशांत किशोर जन सुराज अभियान के संयोजक कह लीजिए, सूत्रधार कह लीजिए, कुम्हार कह लीजिए, जो कुछ भी उस अभियान के के नज़रिए से करना है, समाज को जगाने, समझाने, इस परिकल्पना, इस दल से जोड़ने के लिए, वो काम मेरे जिम्मे है। अब जो लोग पदाधिकारी बन रहे हैं वो उनकी भूमिका है वो दल को चलाने की, संगठन को तैयार करने की। तीसरा, उसके आगे जो चुनाव लड़ने वाले लोग चयनित किए जाएंगे, जिनको जनता चयन चुनेगी, वो लोग अपने चुनाव लड़ने की तैयारी करेंगे। तो सबकी भूमिका बनी हुई है।
अध्यक्ष का भी आपने चुनाव किया, लेकिन बिहार में जो बातें शुरू से चली आई है कि जाति का बंधन है, यहाँ पर हर राजनीतिक पार्टी जाति वोट बैंक के हिसाब से चलती है। आरजेडी एमवाई को ले, ले लीजिए, नीतीश जी पिछड़ा अति पिछड़ा दलित, बीजेपी फॉरवर्ड वोट, वोटर को साथ लेकर चलती है। क्या वही राजनीति प्रशांत किशोर भी करेंगे, क्योंकि आपने भी दलित अध्यक्ष बनाया है, कार्यकारी अध्यक्ष की जो घोषणा की है?
नहीं, बिल्कुल, मतलब आप सिरे से गलत बात बता रहे हैं कि कौन क्या कर रहा है उससे हम लोग को मतलब नहीं है। हम लोग बिहार की जनता को लेकर चल रहे हैं, सभी वर्गों को, सभी समाज के सभी वर्गों को, सभी जाति धर्म के लोगों को लेकर चल रहे हैं। ये कहा कि जिसकी जितनी संख्या होगी उसकी उतनी भागीदारी होगी, लेकिन इससे पहले ये कहा कि जिसकी जितनी संख्या हो उस समाज की उतनी भागीदारी होने का आधार काबिलियत होगा। तो पहला चीज़ ये है कि आदमी काबिल होना चाहिए, व्यक्ति काबिल होना चाहिए। फिर जो व्यक्ति भी काबिल है वो किसी ना किसी जाति समाज का तो है ही, और हर समाज में काबिल आदमी है। तो जन सुराज का प्रयास यह है कि समाज में हर समाज के हर वर्ग से काबिल आदमी को ढूंढ कर निकाला जाए, और फिर अगर सौ सीट है और एक हज़ार लोग काबिल आ गए, तो जब उन काबिल लोगों के बीच में जिम्मेवारियों का बंटवारा हो तो इस बात का ध्यान रखें कि जिस वर्ग से वो आते हैं उस वर्ग की जनसंख्या कितनी है। तो मान लीजिए कि सौ लोगों को जगह देनी है और हज़ारों की संख्या में लोग हैं जो काबिल हैं, तो कम से कम सौ में अट्ठारह काबिल दलित समाज के लोग जरूर होने चाहिए। इसमें फ़र्क है। फ़र्क वो जो व्यक्ति बन रहे हैं वो इसलिए नहीं बन रहे कि वो दलित हैं कि कुशवाहा हैं कि ब्राह्मण हैं या यादव हैं, वो इसलिए बन रहे हैं कि वो क्योंकि वो काबिल हैं, लेकिन साथ में वो दलित भी हैं या कुशवाहा भी हैं। आपने कहा कि आपने दलित अध्यक्ष की घोषणा की, कार्यवाहक नहीं है। कार्यवाहक इसलिए है कि दल की व्यवस्था ऐसी है कि उसको चुनाव चुन कर आना है, तो चुनाव होने तक वो कार्यवाहक ही रहेगा। वो दलित हैं इसलिए नहीं चुन कर आए हैं, वो नहीं बनाए गए हैं, वो काबिल व्यक्ति हैं इसलिए उनको दल का अध्यक्ष बनाया गया है। यहाँ के ज़मीन के सरकारी स्कूल से पढ़े हुए व्यक्ति हैं, उसके बाद नेतरहाट में उन्होंने पढ़ाई करी, उसके बाद आईआईटी कानपुर और दिल्ली में पढ़े, उसके बाद आईएफएस बने, इस देश का चार देशों में राजदूत के तौर पर इस देश का प्रतिनिधित्व किया है, बिहार का गौरव बढ़ाया है। अब ये व्यक्ति वो दलित है या कुशवाहा है, दोनों नज़रिए से काबिल है। वो यादव है या ब्राह्मण है या राजपूत है या भूमिहार है, वो काबिल तो है ही, अति पिछड़ा भी हो सकता है, जो मैं प्रोफाइल आपको बता रहा हूँ। बट it so happens कि वो दलित हैं, तो आदमी को जगह उसकी काबिलियत के लिए मिली है, दलित हैं ये तो सेकेंडरी बात है।
लेकिन जाति बंधन को तोड़ना एक बड़ी चुनौती नहीं मानते हैं बिहार में, क्योंकि आप देखिए वोट जब पड़ता है, चुनाव जब आता है प्रशांत जी, तो उसी आधार पर वोटिंग यहाँ होती है।
कोई चुनौती नहीं, कोई कोई चुनौती कोई कोई चुनौती नहीं है। ये आपका और आप जैसे लोगों का बिहार के प्रति पूर्वाग्रह है, या एक सोच आपको बैठा दी गई है कि बिहार में हर आदमी जाति पर वोट देता है। अगर बिहार में हर आदमी जाति पर वोट दे रहा है तो मोदी जी को बिहार में वोट किसने दिया है, ये बता दीजिए आप। मोदी जी के जाति का तो कोई यहाँ नहीं रहता है। आप कहिएगा भैया वो तो राष्ट्रवाद के नाम पर वोट पड़ा है, मंदिर के नाम पर वोट पड़ा है, धर्म के नाम पर वोट पड़ा है, किसी चीज़ पर पड़ा हो, जाति के नाम पर तो नहीं पड़ा है, क्योंकि मोदी जी की जाति के तो लोग यहाँ नहीं रहते हैं। इसी तरह दूसरे साइड देखिए, आपने कहा आरजेडी एम वाई समीकरण लेकर चलती है, तो वाई समाज तो ठीक है, लेकिन मुसलमान समाज है जो यादवों से जिनकी संख्या ज़्यादा है इस राज्य में, वो लोग तो लालू जी के जाति के नहीं हैं, वो लालू जी को वोट क्यों देते हैं? तो आप कहिएगा कि वो भाजपा के डर से देते हैं, तो वो भाजपा के डर से देते हैं ना, इसलिए नहीं देते हैं कि वो जाति के हैं। तो ये तो आपको आंख के सामने दिख रहा है, बिहार के आधी से ज़्यादा जन, जनता जो है वो मूलतः लालू जी के डर से भाजपा और भाजपा के डर से लालू को वोट करती है, क्योंकि यहाँ कोई विकल्प था नहीं। अब विकल्प आ गया है तो जनता के पास अवसर है कि इस राजनीतिक बंधुआ मजदूरी को किसी के डर से किसी दूसरे को वोट देने के बजाय अच्छे व्यक्ति को वोट दिया जाए, और उसी का उसी का परिणाम है कि Jan Suraj को इतनी बड़ी ताकत या सफलता, इतनी भीड़ जो आप देख रहे हैं, उसी का परिणाम है कि 30-35 साल से लोग विकल्प की तलाश में बैठे हुए थे, उनको एक अच्छा विकल्प दिख रहा है तो उससे जुड़ रहे हैं।
अब तो चुनावी राजनीति में आप सीधे उतर गए हैं, आपकी पार्टी बन गई, अब सब कुछ हो गया। किसे मानते हैं फाइट, प्रशांत किशोर की फाइट किस दल से, एनडीए से है, महागठबंधन से है?
प्रशांत prashant kishore की फाइट किसी से नहीं है, Jan Suraj की फाइट एनडीए से है, इसलिए है कि एनडीए यहाँ की रूलिंग पार्टी है। पिछले लोकसभा में एक सौ छिहत्तर विधानसभा क्षेत्रों में उनको बढ़त थी, तो स्वाभाविक तौर पर बढ़त लड़ाई उन्हीं से है।
कहा जाता है कि आप वोट काटेंगे एनडीए का ही, ज़्यादा नुकसान एनडीए का ही होगा, ये कहा जा रहा है। लेकिन एनडीए कह रही है कि आरजेडी के लोग कहते हैं कि वो उन, आप उन लोगों का वोट काटने के लिए जो एमवाई समीकरण है उसको तोड़ने के लिए आप मैदान में आ रहे हैं, और ये भी आरोप लगता है कि बीजेपी की फील्डिंग है पीछे कहीं ना कहीं।
भाई ऐसा है, बीजेपी का अपना ठिकाने नहीं है बिहार में, वो बी टीम अस्सी टीम क्या बनाएगा? बीजेपी का अपना ठिकाना नहीं है, ना नीति है, ना नेता है, ना कोई प्रयास है, ना कोई जानता है। बीजेपी के नेता को कौन जानता है बिहार में? यहाँ मोदी जी को हटा दीजिए, तो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं दिलीप जायसवाल जी, किसी गांव में खड़ा कर दीजिए, दस आदमी जानता है उनको, तो जिसका अपना ठिकाना नहीं है तो बी टीम क्या बनाएगा। देखिए, मूलतः बात यह है कि इन दोनों फॉर्मेशंस को, एनडीए को और आरजेडी को, इनको मुफ्तखोरी की आदत लग गई है, मुफ्त में वोट लेना। काम कुछ मत करो, चुनाव का समय आएगा तो जो एनडीए के लोग हैं वो बैठे हुए हैं कि कितना भी जनता गाली देगी, कितना भी परेशान होगी, वो भाजपा के लालू के डर से हमको वोट दे ही देगी। यही हाल लालू जी के पार्टी का है। सोचता है भैया कितना भी कुछ होगा तो मुसलमान तो भाजपा के डर से हमको वोट दे ही देगा। तो ये जो राजनीतिक बंधुआ मजदूरी है, जो डर की राजनीति है, इसी को खत्म करने का अभियान, उसी के खत्म करने के प्रयास का नाम है Jan Suraj.
Nitish ji को नेतृत्व, नीतीश जी का नेतृत्व होगा 2025 के विधानसभा चुनाव में, बीजेपी ने ये साफ किया है। कितना मजबूत आप नीतीश कुमार को आज के समय में मानते हैं?
भैया, नीतीश कुमार की मानसिक, शारीरिक, राजनीतिक हालत ऐसी नहीं है कि वो किसी दल, बिहार की बात तो छोड़िए, किसी दल को लीड कर सके। लेकिन नियति भी एक चीज़ है। तो भाजपा वालों ने जो यहाँ पर गुनाह किया है नीतीश को ज़बरदस्ती बिहार की जनता पर थोप कर, उसी का परिणाम है कि आज भाजपा की दुर्दशा ऐसी है कि दिल्ली में सरकार चलाना है तो नीतीश को हटा नहीं सकते हैं, और नीतीश को कुर्सी पर रखकर चुनाव लड़ेंगे तो फिर वो चुनाव जीत नहीं सकते। ये उनको भी मालूम है, लेकिन दिल्ली में सरकार चलाना है तो बिहार में कुछ कर ही नहीं सकते हैं। तो नियति भी तो चीज़ है, इसीलिए इस दुर्दशा में ये लोग पड़े हुए हैं। सांप सुंदर की दशा हुई है। नीतीश को हटाएंगे तो दिल्ली में दिक्कत हो जाएगी, दिल्ली नीतीश को रखते हैं तो बिहार में परेशानी हो जाएगी। तो उनको लगता है भाई दिल्ली बचाओ, बिहार जाता है तो जाए, नीतीश को चेहरा बनाओ। मतलब Jan Suraj जैसे दल के लिए इससे बेहतर तो कोई बात ही नहीं हो सकती है कि नीतीश कुमार ही चीफ मिनिस्टर बने रहें, क्योंकि चीफ मिनिस्टर के तौर पर वो चीफ मिनिस्टर तो है नहीं, सरकार तो नीतीश कुमार नहीं चला रहे हैं, सरकार तो उनके इर्द गिर्द ये तीन चार जो स्वयंभू सलाहकार हैं, जो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स हैं, जिनकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, न सिस्टम के प्रति, ना इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हाउस के प्रति, ना जनता के प्रति। ये सब विशुद्ध तौर पर अपने और अपने आका नीतीश कुमार के प्रति जवाबदेह हैं। अगर सर्विस में भी रहते तो भी कुछ एक कम से कम सिस्टम के प्रति जिम्मेवारी है जिस कुर्सी पर बैठे हैं। ये लोग सर्विस में भी नहीं है, रिटायर हो गए हैं, चार अफसर हैं, वो बैठे हुए हैं, वही बिहार को चला रहे हैं, वही बिहार के मालिक मुखिया बन गए हैं और जनता इसको देख रही है। इसीलिए गांव-गांव में लोग कह रहे हैं कि हम लोगों ने लालू जी के टाइम में अपराधियों का जंगल राज देखा था, आज जो व्यवस्था है वो अधिकारियों का जंगल राज है।
लेकिन नीतीश जी तो मजबूत हुए हैं। लोकसभा चुनाव में जिस तरह से माना जा रहा था कि नीतीश कुमार खत्म हो गए, अब उनकी राजनीति नहीं चलेगी, लेकिन फिर वो उभर कर सामने आ गए।
भैया, मजबूती क्या परिभाषा क्या है ये आप लोग को ज़्यादा बेहतर पता है। नीतीश कुमार 2009 के लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार के दल को 25 विधायक एमपी था, आज 12 विधायक है, तो आप उसको मजबूत बता रहे हैं। 2010 में उनको 117 विधायक थे, आज 42 विधायक हैं, तो आप कह रहे हैं कि नीतीश कुमार और मजबूत हुए हैं। तो ऐसी मजबूती भगवान किसी को न दे, जहां आपके जहां आपके लोकसभा चुनाव के सांसदों की संख्या आधी हो जाए, राज्यसभा सांसदों की संख्या आधी से कम हो जाए और विधानसभा में आपकी ताकत एक तिहाई हो जाए, और इसको अगर आप मजबूत होना बताते हैं तो भैया ऐसी मजबूती भगवान किसी को ना दे।
लेकिन लोकसभा लोकसभा चुनाव बीजेपी को लेकर बिहार में किस तरह देख रहे हैं आप? विधानसभा का चुनाव आएगा, बीजेपी कितनी मजबूत आपको दिखती है?
बीजेपी का कुछ यहाँ है नहीं। बीजेपी का जो कुछ भी है, एक विचारधारा आधारित पार्टी है, देश की इतनी बड़ी पार्टी है, मोदी चेहरा है, तो ज़रूर कुछ उनकी ताकत है। पिछले विधानसभा चुनाव में बीजेपी को उन्नीस दशमलव छः परसेंट वोट मिला था। 2015 में उन लोगों ने गठबंधन बनाकर चुनाव लड़ने की कोशिश की थी। मैं ही चुनाव यहाँ महागठबंधन की का करा रहा था, धूल दूषित कर दिया गया बीजेपी को, कुछ नहीं पता चला कहाँ गए। 2020 में भी जब विधानसभा का चुनाव हुआ है तो भी एक इतनी हवा, इतनी ताकत बनाने के बावजूद पचहत्तर सीट पर सिमट गए। तो बीजेपी की एक लिमिटेड ताकत है, 20-22 परसेंट वोट उनका अपना है। जब तक वो गठबंधन में नहीं, बीजेपी तो आज तक बिहार में 100 से ज़्यादा सीट लड़ा ही नहीं है। एक बार 2015 को छोड़ दीजिए तो उनका तो दम नहीं है 100 से ज़्यादा सीट लड़ने का, 110 सीट से ज़्यादा लड़ने का। जो दल आधी सीट भी नहीं लड़ती है विधानसभा में या लोकसभा में भी आधा सीट नहीं लड़ पाया है आज तक बिहार में, आधा से ज़्यादा, वो क्या उसके दल, उसके ताकत की आप बात कीजिएगा।
तेजस्वी के भविष्य को लेकर किस तरह से देखते हैं, कितना मजबूत मानते हैं आरजेडी को आज भी बिहार में? क्योंकि कह तो रहे हैं तेजस्वी यादव की इस बार बहुत मजबूती से, और पिछली बार थोड़े नंबर्स के लिए वो चूक गए थे, इस बार ऐसा नहीं होगा।
भैया पार्टी चला रहे हैं तो क्या कहेंगे कि हम हार जाएंगे? यही तो कहेंगे कि हम बहुत मजबूती से लड़ेंगे। मूलतः तेजस्वी यादव लालू जी के लड़के हैं, तो इसलिए बाबूजी का दल है तो उस दल के नेता हैं। इसके आगे की तो कोई पहचान है नहीं, कोई काम किया नहीं है। आरजेडी के नेता हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आरजेडी के लोग, कार्यकर्ता, नेता उनको अपना नेता मानता है, लेकिन तेजस्वी यादव को, आरजेडी को बिहार की जनता थोड़ी ना नेता मान ली है। अगर नेता मानती तो 80 विधायक क्यों होते, चार सांसद क्यों होते? उनके बाबूजी बिहार के नेता थे तो उनको चौवन में तिरपन सांसद थे। यहाँ पर पूर्ण बहुमत की सरकार थी, आपको पचहत्तर विधायक हैं, चार एमपी हैं, तो आप बिहार के नेता कैसे हो गए? बिहार में एक वर्ग के नेता हैं, ऐसे ही देखते हैं उनको।
एक सवाल शराबबंदी को लेकर है। आपने कल भी जब पार्टी का अनाउंसमेंट हुआ तो आपने कहा शराबबंदी खत्म कर देंगे, जब आएगा एक घंटे के अंदर सरकार में आप आएंगे। तो सवाल ये उठ रहा है कि गांधी जी की तस्वीर आपके पोस्टर पर, झंडे पर रहती है, गांधी जी शराबबंदी के पक्ष में रहते थे, शराब के खिलाफ वो हमेशा रहे, उस उनके नाम के साथ आप जुड़े हुए हैं और बावजूद इसके शराबबंदी खत्म करने की बात, ये सवाल आप पर उठाए जा रहे हैं।
आप जो लोग सवाल उठा रहे हो, गांधी को कितना पढ़े जानते हैं।
कितना जानते हैं गांधी को वो? गांधी जी शराब के खिलाफ थे, गांधी जी मांसाहार के भी खिलाफ थे, लेकिन गांधी जी ने शराबबंदी को एक शराब सामाजिक प्रक्रिया का हिस्सा बनाया, एक सामाजिक प्रयास के तौर पर बताया कि शराब पीना गलत बात है, समाज को, सरकार को, समाज को ये प्रेरित करना चाहिए कि लोग शराब न पिए। उन्होंने ये नहीं कहा कि आप कानून बनाकर ये कह दीजिए कि जो शराब पिएगा उसको जेल में डाल दिया जाएगा। अगर ऐसा होता तो गांधी जी शाकाहार के पक्षधर थे, तो अगर कल सरकार ये कानून बना देगी गांधी जी के नाम पर कि जो लोग भी नॉन वेजिटेरियन हैं उनको जेल में डाल दिया जाएगा, तो क्या गांधी जी के कहने के आधार पर उसको समाज स्वीकार कर लेगा कि गांधी जी ने ऐसा कहा था? ये फालतू की बातें हैं। जो लोग व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पढ़ते हैं, जो गांधी को कुछ समझते नहीं, खाली फोटो लगाया माला डाला तो उसको लगता है गांधी जी ने, गांधी जी ने ये ऐसा नहीं कहा। दूसरी बात, बिहार और भारत की बात छोड़िए, दुनिया में आज तक कहीं पर भी इस बात का प्रमाण नहीं है कि शराबबंदी के जरिए किसी समाज का विकास हुआ है। तो आपके पास कोई पॉलिसी का एविडेंस है नहीं कि इससे विकास फायदा होता है लोगों का, मोरल कोई ग्राउंड है नहीं। और मान लीजिए कि एक बार को कुछ इसका फायदा है, तो फायदा तो तब न होगा जब लागू होगा। बिहार में तो शराबबंदी के नाम पर शराबबंदी हुई कहाँ? यहाँ तो शराबबंदी के नाम पर शराब की दुकान बंद हुई, होम डिलीवरी चालू हो गया, और इस गरीब राज्य के बीस हजार करोड़ रुपया का हर साल नुकसान हो रहा है। तो हम लोग ये कह रहे हैं, और ये पैसा जा कहाँ रहा है? ये पैसा जा रहा है नेताओं के पास, भ्रष्ट अफसरों के पास, मा-, शराब माफिया के पास। तो हम लोग ये कह रहे हैं कि भाई जब शराबबंदी लागू कर नहीं पा रहे हो, बीस हजार करोड़ का नुकसान हो रहा है अलग, गरीब आदमी परेशान हो रहा है अलग, प्रशासन लॉ एंड ऑर्डर पूरा इसी में लगा हुआ है, तो इससे बेहतर है कि शराबबंदी को हटाकर उसको रेगुलेट कर दिया जाए। और उससे बढ़कर जो हम लोग कह रहे हैं कि शराब से जो पैसा, उसके टैक्स का जो पैसा आए, उसको बजट में लाकर घर गाड़ी के लिए खर्च न किया जाए, उसको नेताओं की सुरक्षा और उनके सैलरी वजीफे पर न खर्च किया जाए, वो सिर्फ और सिर्फ बिहार में एक नई शिक्षा व्यवस्था बनाने के लिए खर्च किया जाए। जो हम लोग का आकलन है, बिहार में अगर देश की सबसे अच्छी, देश की सबसे अच्छी सरकारी शिक्षा व्यवस्था बनानी है, शिक्षा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना है, तो करीब करीब पाँच लाख करोड़ रुपए का खर्च आएगा अगले दस बरस में। अब इतना पैसा आएगा कहाँ से? ये पाँच लाख करोड़ रुपया लाने का सीधा तरीका ये है कि अगर शराबबंदी हटा दिया जाए तो बीस हज़ार करोड़ रुपया हर साल मिलने लगेगा। तो अगले दस बरस में दो ढाई लाख करोड़ रुपया इससे आ जाएगा। और दस अगर आपने लोन भी ले लिया, पाँच लाख करोड़ रुपया आपने इकट्ठा करके दस बरस में ये व्यवस्था बना ली और ये तय कर दिया कि शराब के टैक्स का जो पैसा आएगा उससे उस लोन को चुकता कर दिया जाएगा, तो बीस बरस में अगर शराब से होने वाले टैक्स को सिक्योरिटाइज कर दिया जाए तो बड़े आसानी से बिहार में एक नई शिक्षा व्यवस्था इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करने के लिए पाँच लाख करोड़ रुपया जमा किया जा सकता है। इसीलिए हम लोग कह रहे हैं कि शराबबंदी हटाएंगे, क्योंकि शराबबंदी का कोई फ़ायदा है नहीं, आर्थिक नुकसान हो रहा है। और जो सबसे ज़रूरी बात है बिहार में बच्चों के शिक्षा की, क्योंकि बिहार में गरीबी तो तब दूर होगी जब बिहार में बच्चों के पढ़ने की व्यवस्था होगी, और वो पैसा लाने के लिए अगर शराबबंदी हटाने से बच्चों की पढ़ाई सुधर जाए, हर गरीब से गरीब बच्चा अच्छा पढ़ने लगे, डॉक्टर इंजीनियर बनने लगे, तो मुझे लगता है कि it's worth taking the effort, we will do it and there is no question of going back. Vote मिले न मिले, शराबबंदी को सिरे से हटाएंगे ही हटाएंगे, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
महिलाओं की कोई नाराजगी से डर नहीं है? क्योंकि नीतीश कुमार तो कहते हैं महिलाएं खुश हैं, उन्हीं के कहने पे हमने ये किया।
अब चलिए, नीतीश कुमार को अगर ज़्यादा जानकारी है तो वो अपने ओर से शराबबंदी लागू रखें। हम अपना प्रयास, लोकतंत्र है, उनको स्वतंत्रता है इस बात का सोचने, मानने और बढ़ाने का कि शराबबंदी से महिलाएं खुश हैं। मैं कह रहा हूं कि शराबबंदी है ही नहीं ज़मीन पर। अगर मान लीजिए कि महिलाओं का एक वर्ग है जो शराबबंदी चाहता है, तो शराबबंदी होगी तब न उस खुश होगी। अभी तो शराबबंदी है नहीं, घर घर डिलीवरी हो रही है, सौ रुपये की शराब पाँच सौ रुपये मिल रही है। जो पहले सही शराब मिलती थी वो स्पूरियस लिकर मिल रहा है, लोगों का लीवर डैमेज हो रहा है, लोगों की जान जा रही है, और शराब के नाम पर पैसे की उगाही हो रही है। तो कोई शराबबंदी के पक्ष में बिहार में नहीं है, सिवाय नीतीश कुमार और ये चंद नेता जो हैं जो महिलाओं को वोट बैंक के तौर पर देखते हैं। ये प्राइवेटली सब यही कहते हैं कि नहीं हटना चाहिए, लेकिन डर के मारे बोलते नहीं है। हम लोग ने जन सुराज में तय किया है कि जो बात सही है वो बोलेंगे, डरने डराने की कोई बात नहीं।
एक दो और सवाल है, चूंकि उपचुनाव होने हैं नवंबर में, आपने कहा भी कि चारों सीटों पर आप चुनाव मैदान में उतरेंगे, किस तरह की तैयारी है? क्या ये माना जाए कि मजबूती से ये चारों चुनाव प्रशांत किशोर लड़ेंगे? तो लेटमस टेस्ट।
भाई हमारी हमारी कोई तैयारी नहीं है अभी, क्योंकि मैं तो पदयात्रा कर रहा हूँ सुपौल में, चुनाव है भोजपुर, बक्सर और गया में। लेकिन हम लोग का विश्वास है कि जो ये परिकल्पना, जिस प्रयास को लेकर हम लोग दो ढाई साल से चल रहे हैं, इसके तहत कल लोगों ने तय किया है हम लोगों ने कि उपचुनाव लड़े जाएंगे। तो आप देखेंगे उपचुनाव की तैयारी करके मजबूती से लड़ेंगे, देखते हैं परिणाम क्या होता है।
आखिरी सवाल है कि चूंकि चेहरा बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी पार्टी को लेकर, आप लोकसभा चुनाव में देखें या फिर बिहार में भी नीतीश कुमार का चेहरा रहता है, प्रशांत किशोर मुख्यमंत्री का चेहरा बिहार में 2025 के चुनाव में होंगे?
हम ये जानते हैं कि 2025 के चुनाव में जन सुराज सरकार बना रही है। चेहरा जो है वो बिहार के बच्चे हैं, बिहार के बच्चों के चेहरा पर वोट होगा। हर व्यक्ति अपने अपने बच्चों के चेहरे को चमकाने के लिए वोट कर रहा होगा, हर बच्चे के चेहरे पर खुशी आए इसके लिए वोट कर रहा होगा, और उससे जन सुराज की नई सरकार बनेगी।
लेकिन चेहरा लोग तो यही जानते हैं, प्रशांत किशोर, जन सुराज मतलब प्रशांत किशोर,
हाँ, तो प्रशांत किशोर कहाँ जा रहे हैं? प्रशांत किशोर हैं यहीं पर, कर रहे हैं प्रयास।
चेहरा हो सकते हैं।
चेहरा भाई, जो बात अभी तय है वो मैं बता सकता हूँ, जो तय है नहीं वो क्यों बताऊँ। ये तय था कि पदयात्रा के एक समय सीमा खत्म होने के बाद दल बनेगा, दल बन गया। दूसरा पड़ाव ये है कि बिहार के विकास का जो हम लोग का विजन है, जो डॉक जो जो कार्यक्रम है उसको जारी करना, वो फरवरी मार्च में कर दिया जाएगा। उसके बाद ये है कि जो नई व्यवस्था के तहत उम्मीदवारों का चयन होना है वो चयन कर दिया जाएगा। उसके बाद जनता उनको जिता कर लाती है, फिर जिसको जिता कर लाएगी वो अपना तय कर लेगा कि किसको नेता चेहरा बनाना है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने।
धन्यवाद।
तो प्रशांत किशोर जी हैं जो साफ तौर से उन्होंने चूंकि पार्टी का अब गठन हो चुका है तो अब चुनावी राजनीति में सीधे तौर पर प्रशांत किशोर उतरेंगे और उन्होंने साफ तौर से अपना विजन भी रखा है कि किस तरह से बिहार को आगे ले जाने में इनकी भूमिका और इनके पार्टी की भूमिका होगी।